रमेश की पतनी को बहुत गुस्सा आता था और वह गुस्से में किसी को कुछ भी बोल देती थी लेकिन ज्यादा गुस्सा और फालतु बोलने की वजह से कभी-कभी उसके घरवालों को काफी दुख होता था कि उसे इतनी भी समझ नहीं है कि गुस्से में क्या बोलना लिकिन गुस्सा करने के बाद जब उसका गुस्सा शान्त होता तब वह आके माफी भी मांगती कि मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे शमा करें आगे से मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगी लेकिन इतना करने के बाद भी उसका गुस्सा कभी खत नहीं होता था और वह हर छोटी छोटी बात पे गुस्सा और हर छोटी छोटी बात पे चीजों को काफी गुस्से के बोलना उसकी आदत बन गई थी उसके गुस्से से उसके घर वाले बहुत परेशान थे और न चाहते हुए भी इसका इलाज उनको नहीं मिल रहा था एक समय के बाद गाव के एक व्यक्ति ने उन्हें बताया कि नगर में एक महात्मा आय हुए है सुना है उनके पास हर समस्या का समाधान है आप सब क्यों अपनी बहु को लेकर उन महात्मा के पास जाईए क्योंकि वह सुना है कि वह हर समस्या का समाधान बरे ही आसानी से और सरलता से बता देते हैं अगर आप सब वहाँ पर जाएं तो निश्चे ही आपकी समस्या का समाधान मिलेगा इतना सुनते ही उसके घरवाले उसको लेकर उस महात्मा के पास चले गए चलते चलते वो ठक गए और शाम हो गई क्योंकि उनका आश्रम बहुत दूर था देर शाम होते होते वह महात्मा के आश्रम में आखिरकार पहुँची गए महात्मा के आश्रम में जाकर देखा तो वह सभा कर रहे थे और लोगों को प्रवचन दे रहे थे सभा खत्म होने के बाद उन्होंने महात्मा से पूछा कि महात्मा यह मेरी बहु है इसे बहुत गुस्सा आता है कृपया करके इसका कोई समाधान बताएं क्योंकि इसे बहुत गुस्सा आता है और फिर जब गुस्सा आता है तब यह किसी को नहीं देखती सच जूट सही गलत की इसे कोई समझ नहीं रहता बस मन में जो आता है ये बोल देती है और बाद में माफी भी मांगती है लेकिन अपनी आदत कभी नहीं सुधार्ती आप ही बताईए कि भगवन हम कैसे क्रोध को नियंत्रित करें कृपया हमें इसका उपाय बताएं महात्मा मुस्कुराए और बोले एक कहावत है क्रोध से पहले सोचो उसे दुबारा उगलने से रोको उन्होंने बोला इसका क्या मतलब है आप ज़रा खुल के ही बताईए हमें ये बात समझ में नहीं आ रही महात्मा फिर मुस्कुराए और बोले मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ ये कहानी निश्चय ही तुम्हारे सवालों के सारे जवाब दे देगी एक समय की बात है एक छोटे से गाव में एक बुढ़िया रहती थी उनका नाम धनिया था धनिया बहुत ही प्यारी और दयालू महिला थी लेकिन एक समस्या उनके गुस्से की थी वे चोटी-चोटी बातों पर बहुत जल्दी गुस्सा हो जाया करती थी जब उसे गुस्सा आता तो कभी नहीं देखती उसके सामने कौन है और कौन नहीं वह सबको गुसे में अपने से छोटा ही समझती थी बुढिया जितनी गुसेल थी उतनी ही लालची थी उसके मन में धन और पैसों को लेकर अपार लालच था एक समय बुढिया के पास खाने को कुछ नहीं बचा और वह पैसे भी कमाना नहीं चाहती थी तो उसके मन में तरकीब सूझी उसे याद आया गांव में मेला लगा है क्यों न इस मेले से कुछ लाभ लिया जाए धनिया ने सोचा कि यह एक अच्छा मौका है कि उनके गुसे को कुछ सीख मिले उन्होंने गांव के लड़कों को बुलाया और कहा मेरे पास एक चुट पुला है अगर तुम मुझसे हस पाओगे तो तुम्हें मुझे एक सिक्का देना होगा लेकिन अगर तुम मुझसे हस ना पाओगे तो मुझे तुम्हें दो सिक्के दिने होंगे अब बुढिया अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रही थी कि इन बच्चों को बेवकूफ बनाकर अब मैं पैसे भी कमा लूँगी और मेरा काम भी चल जाएगा। इन्हें भला क्या पता लगता है? बच्चे तो वैसे ही चुटकुला से हसते हैं, लड़के राजी हो गए। धनिया ने चुटकुला सुनाना शुरू किया, परंतु उनकी बुद्धी इतनी तेज थी, वे सब उस बुड़िया के बारे में अच्छी तरह जानते थे कि वह लोगों को बेवकूफ बनाती है और वह धन की कितनी लाल्ची है, इसलिए सब ही लड़के मिलकर पहले से ही प्ल हाँ, बिलकुल, हम सब तयार हैं, आप चुटकुला सुनाओ, फिर बुड़िया ने एक मज़ेदार चुटकुला सुनाया, लेकिन किसी भी लड़के ने थोड़ी सी भी हसी नहीं निकाली, बुड़िया थोड़ी सहमी, लेकिन उसे दो सिक्के डबल देने थे, इसलिए उस के मन में उपाय आया, उसने मन ही मन सोचा, अगले बार वो इस से भी बहतर चुटकुला सुनाएगी और पक्का सब को हसा के ही मानेगी, इस बार बुड़िया ने फिर एक चुटकुला सुनाया, लेकिन इस बार भी कोई लड़का नहीं हंसा, अब बुड़िया थोड़ी ग कोशिश की और फिर बार बार, लेकिन हर बार उनके पास दो सिक्के देने ही पड़े, अब उसके पास कोई चारा नहीं बचा, अंत में बुड़िया ने जितने भी सिक्के लिये थे, उन लड़कों को दे दिये, और वहां से रोते-रोते चली गई, उसने सबक लिया कि आज क के बाद वो गुसा करना छोड़ देगी, इससे धनिया ने सीख ली की गुसा करने से केवल नुकसान होता है, उन्होंने गुसे को कम करने का निर्णय लिया, और अब अपने गुसे को बारीकी से संभाल कर रखती थी, उन्होंने समझ लिया कि हंसी और प्रेम के माध्यम से, वे अपने आप को और अपने आस पास के लोग को खुश रख सकती थी उसकी ज्यादा लालच और ज्यादा बोलने की वजह से उसने खुद के पैर पर कुलहरी मारी थी और अब उसने सभी सारा कुछ गवा दिया उसके पास अब पक्षचाताप करने को भी कुछ नहीं बचा अंत में वह खाली हाथ घर को लोट गई इस कहानी को सुनकर लड़की के माम बाप ने बोला महाराज अब आप ही बताईए गुस्सा को आखिर कम कैसे किया जाए आप जो बोलेंगे हम निश्चय ही करेंगे संत ने कहा अब मैं तुम्हें जो बातें बताने जा रहा हूँ उन्हें तुम ध्यान से सुनो क्योंकि यह बातें तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है कम गुस्सा रखने के कई फायदे होते हैं जो हमारे स्वास्थ्य संबंध और मानसिक स्थिति को सुधार सकते हैं ज्यादा गुस्सा रखने से हमारे शारीरिक स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है गुस्से के कारण फ्रिदय रोग, उच्च रक्त चाप, मानसिक तनाव और अन्य स्वास्थे समस्याएं हो सकती है ये सच है, ज्यादा गुस्सा इंसान को बीमार बना देता है और ज्यादा गुस्सा करने से इंसान चिड़ चिड़ा भी बन जाता है और एक गुस्से वाला इंसान हमेशा अंदर से बीमार ही रहता है कम गुस्से से शारीरिक स्वास्थे सुधरता है इसलिए अगर तुम्हें स्वस्थ रहना है और इन सारी बीमारियों से बचना है तो तुम्हें कम गुस्सा करने की आदत डालनी चाहिए अधिक गुस्से से आसपास के लोग हमसे दूर हो जाते हैं कम गुस्सा रखने से हम अपने परिवार, दोस्त और समाज में अच्छे संबंध बना सकते हैं क्योंकि गुस्से में हम हमेशा दूसरों की बेईज़ती करते हैं और हम प्यार भरे शब्द उन रिष्टों में नहीं बोल पाते, जहां बोलना चाहिए और जहां पर प्यार भरे शब्द नहीं, वहां पर भला रिष्टा कैसे रहेगा क्योंकि रिष्टे प्रेम के सहारे चलते हैं और जिन रिष्टों में प्रेम नहीं, और जिन रिष्टों में तुम प्यार से बात नहीं करोगे, तुम प्यार से बोलोगे नहीं, वहाँ पर भला रिष्टे कैसे टिकेंगे इसलिए. रिश्टे को संभालना है तो पहले प्यार से बोलना सीखो लेकिन तुम प्यार से तभी बोलोगे जब तुम्हें कम गुस्सा आएगा इसलिए यह जरूरी है कि तुम कम गुस्सा करो कहते हैं एक अशांत मन कभी भी सही फैसला नहीं ले सकता इसलिए सही फैसला लेने के लिए मन का शान्त होना जरूरी है लेकिन मन तभी शान्त होगा जब तुम्हें गुस्सा कम आएगा जब तुम्हें गुस्सा आएगा तो मन हमेशा तुम्हारा अशान्त रहेगा फिर भला तुम ही बताओ, तुम सही फैसले कैसे ले सकते हो, और जब तुम सही फैसले नहीं लोगे, तो भला वह जिन्दगी का मतलब क्या है? तुम्हारा अस्तित्व ही क्या रह जाएगा? इसी लिए सही फैसले हमारे जिंदगी को बनाते हैं गुस्से में हम अक्सर उचित निर्णे नहीं ले पाते हैं कम गुस्सा रखने से हम ठीक से सोच सकते हैं और बेहतर निर्णे ले सकते हैं जब हम कम गुस्से में होते हैं तो हमारी मानसिक स्थिती पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। कम गुस्सा रखने से हमारी चिंता कम होती है और हमें शांती का अनुभव होता है। ज्यादा होने से हम अक्सर उच्च स्थितियों में नुकसान उठाते हैं। कम गुस्सा रखने से हम अपनी उच्च स्थिती और सम्मान बनाए रख सकते हैं। इन सभी फायदों से स्पष्ट है कि कम गुस्सा रखना हमारे जीवन को कई तरह से सुधार सकता है और हमें एक सकारात्मक और स्वस्थ दिशा में ले जा सकता है। इतना सब सुनने के बाद लड़के ने कहा, मुझे समझ में आ गया कि कम गुस्सा होने के कितने सारे फायदा है। आप अब कृपा करके आप मुझे ये बताईए कि गुस्सा को कम किया कैसे जाए क्योंकि अभी के लिए ये सवाल जरूरी है। फिर महात्मा ने बोला तो सुनो। उन्होंने कहा, अभ्यास, ध्यान और चुप रहना। अपने मन को यही बताओ और समझो कि तुम दस सेकंड कुछ नहीं बोलोगे। उसके बाद तुम वहां से हो सके तो चले जाओ गुस्से में। अगर तुम उसे जगह को छोड़ कर कहीं और चले जाते हो, तो तुम निश्चय ही उसपर विजय पालोगे और बिना कुछ बोले तुम वहां जीत जाओगे। और यह तभी होगा जब तुम ध्यान करोगे और जब तुम हर दिन इस बात का प्रयास करोगे। अगर तुम ऐ कुछ सीखने को मिला होगा। कहानी के बारे में अपने विचार आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए वर्ल्ड फ्री इंस्पायर्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक मिलते हैं एक और प्रेर करना दायक कहानी के साथ अगले दिन धन्यवाद।